Hello friends, welcome to my channel SpendWisely. दोस्तों, बहुत बार ऐसा होता है कि हम लोग अपना credit card को यूज़ करके कुछ स्पेंड करते हैं, कोई शॉपिंग करते हैं और उसके तुरंत बाद जो है credit card का स्टेटमेंट जनरेट होता है। आपने जो भी एक्सपेंडिचर किया है वो आपके स्टेटमेंट में रिफ्लेक्ट करता है और आपका जो टोटल अमाउंट ड्यू है उसमें वो आता है। बट उसके बाद आपने कोई प्रोडक्ट रिटर्न कर दिया या कोई सर्विस कैंसिल कर दी और मर्चेंट की तरफ से कोई रिफंड आता है तो वो आपको अनबिल्ड ट्रांजेक्शन्स में दिखाई देता है और अगले महीने का जो स्टेटमेंट आता है उसमें वो एडजस्ट होता है। बहुत सारे बैंक्स और credit card कंपनी जो है आपको ये जो रिफंड आया है वो करंट मंथ का जो आपका बिल पेमेंट है उसमें एडजस्ट नहीं करने देते हैं। मतलब जो स्टेटमेंट जनरेट हुआ है उसमें जो टोटल अमाउंट ड्यू है वो आपको पूरा के पूरा पे करना पड़ेगा। स्टेटमेंट जनरेशन और ड्यू डेट के बीच में अगर कोई रिफंड आया है मर्चेंट की तरफ से तो वो आपको एडजस्ट नहीं करने देते, आपको पूरा पेमेंट करना होगा और जो रिफंड आया है वो अगले महीने के स्टेटमेंट में एडजस्ट होके आएगा और तब जाके आपको उसका बेनिफिट मिलेगा। दोस्तों, 1 जुलाई से RBI की न्यू गाइडलाइंस जो है credit cards को लेके वो आने वाली है और उसमें ये जो प्रॉब्लम है ये सॉल्व होने वाली है। मतलब जो भी आपका रिफंड आ गया है स्टेटमेंट जनरेशन के बाद वो आपको एडजस्ट करके ही फाइनल पेमेंट करना है उसी मंथ में। दूसरा दोस्तों, आपने कई बार फाइनल पेमेंट भी कर लिया होता है, उसके बाद कोई रिफंड आता है तो आपके credit card में आपको पॉजिटिव बैलेंस दिखाई देता है। मतलब आपने credit card कंपनी को ज्यादा पेमेंट कर दिया है। दोस्तों, उस केस में भी credit card कंपनीज को एक ऑप्शन देना होगा जिसके थ्रू आप जो एक्सेस पेमेंट है, जो पॉजिटिव बैलेंस आपके credit card अकाउंट में पड़ा हुआ है उसको आप अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं। ये ऑप्शन 1 जुलाई से सारे बैंक्स को और credit card कंपनीज को आपको देना है। दोस्तों, SBI cards ने ये ऑप्शन जो है अभी से दे दिया है। आप SBI cards अगर यूज करते हैं तो SBI cards के ऐप में जाइए, वहां पर सर्विसेज का जो एक ऑप्शन रहता है उस पर आप क्लिक कीजिए। वहां पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा कि transfer credit balance to your bank account, आप जो यहां स्क्रीन पर देख सकते हैं। दोस्तों, मेरा एक पॉजिटिव बैलेंस इस credit card में पड़ा हुआ है। वो इसलिए पड़ा हुआ है क्योंकि मैंने कुछ ऑर्डर किया था, स्टेटमेंट जनरेट हो गया, मैंने पूरा पेमेंट कर दिया और उसके बाद कोई रिफंड आया, तो इस वजह से ये पॉजिटिव बैलेंस मेरे इस अकाउंट में पड़ा हुआ है और इस बैलेंस को जो है वो मैं अपने बैंक अकाउंट में अब ट्रांसफर कर सकता हूँ सिर्फ इस ऐप के थ्रू। यहाँ पर जाके मुझे क्लिक करना है credit balance transfer to bank option पर। वहां पर मुझे जो मेरा क्रेडिट बैलेंस है वो स्क्रीन पर दिखाई देगा और उसके नीचे मुझे टाइप करना है कि मुझे कितना बैलेंस ट्रांसफर करवाना है। मैं पूरा के पूरा बैलेंस भी अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करवा सकता हूँ। तो ये जो पॉजिटिव बैलेंस है ये पूरा का पूरा मेरे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। मुझे ये वेट नहीं करना है कि मैं आगे इसको और credit card को यूज करूंगा और वो जो मेरा आगे का एक्सपेंडिचर होगा उसमें मेरा ये पॉजिटिव बैलेंस जो है वो एडजस्ट होगा। तो ये एक बहुत बड़ी सुविधा जो है RBI ने दी है। अभी सारे बैंक्स को इससे कंप्लाई करना होगा 1 जुलाई से। SBI ने प्रोएक्टिवली ऑलरेडी ये ऑप्शन दे दिया है।
तो दोस्तों ये था credit balance को बैंक में ट्रांसफर करने के बारे में और कैसे SBI में आप ये ऑप्शन ऑलरेडी अवेल कर सकते हैं उस बारे में। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो, अच्छा लगा हो तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, bye.